हेलो फ्रेंड्स, बात करेंगे Nandan डेनिम लिमिटेड के बारे में, जो कि एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई है, उसके बारे में डिस्कस करना चाहूंगा। और ये स्टॉक तकरीबन 48 49 रुपीस के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। पाँच परसेंट की तेजी भी यहाँ पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिली है। और फ्रेंड्स, हमने स्टॉक्स तकरीबन तीस पैंतीस रुपए के आसपास भी रिकमेंड किया है, हमने खरीदारी की राय दी थी वहां पे भी, वहां से बहुत अच्छा मोमेंटम भी स्टॉक में देखने को मिल चुका है। तो यहाँ से आगे किस तरह की चाल देखने को मिल सकते है वो भी एनालिसिस करेंगे और जो बड़ी अपडेट निकल के आई है वो भी शेयर करने की कोशिश करूंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो में अंत तक बने रहे। जो कि यह कंपनी टेक्सटाइल के बिजनेस में काम करते हैं, कापड़ के बिजनेस में इस कंपनी का बहुत बड़ा कारोबार भी है। कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो तकरीबन 705 करोड़ के आसपास का कंपनी का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। और यहाँ पे रिजल्ट्स की मैं बात करूँ तो कंपनी ने क्वार्टर रिजल्ट्स, रिजल्ट्स कल ही शेयर किए हैं, जो कि कल 14 अगस्त के दिन यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट्स कंपनी ने अनाउंस कर दिया है। और यहाँ पे मैं क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करूँ तो यहाँ पे जो सारी वैल्यू है वो इन लैक्स में, लेकिन मैं यहाँ पे कन्वर्ट करने वाला हूँ इन करोड़ में। यहाँ पे अगर मैं सबसे पहले टोटल इनकम की बात करूँ तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वार्टर वन में कंपनी ने टोटल इनकम जनरेट किया है वो तकरीबन 723 करोड़ का, जो कि पिछले क्वार्टर में 604 करोड़ का टोटल इनकम देखने को मिला था। यानी क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे इनकम में बढ़ोतरी देखने को मिली है। लास्ट ईयर क्वार्टर वन की बात करें तो तकरीबन पाँच सौ सत्तावन करोड़ के आसपास का टोटल इनकम था। तो ईयर वन ईयर बेसिस पे भी यहाँ पे बहुत ही अच्छी तेजी देखने को मिली है टोटल इनकम में। इनकम बढ़ेगी तो डेफिनेटली खर्चे भी कहीं ना कहीं बढ़ते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ पे देखा जाए तो ये जो खर्चे यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं तकरीबन 712 करोड़ के आसपास का खर्चा रहा है, एक्सपेंस रहा है। तो इस टोटल इनकम में से खर्चों को अगर हम माइनस करते हैं तो यहाँ पे जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे निकल के आ रहा है वो तकरीबन 11 करोड़ के आसपास का ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में से अगर हम टैक्स सब कुछ बात करें तो जो नेट प्रॉफिट निकल के आ रहा है आफ्टर टैक्स, तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, देख सकते हैं जो नेट प्रॉफिट निकल के आ रहा है वो तकरीबन 7 करोड़ का, जो कि पिछले क्वार्टर में देखा जाए तो 26 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। तो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे तो यहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिली है नेट प्रॉफिट में, लेकिन अगर हम ईयर वन ईयर बेसिस पे देखें तो बहुत बड़ा जंप यहाँ पे हमें देखने को मिला है। 2 करोड़ के आसपास से सीधा 7 करोड़ का नेट प्रॉफिट जंप दिखाता हुआ नजर आ रहा है। यानी friends year on year basis पे नतीजे बहुत ही शानदार देखने को मिल रहे हैं, ऐसा कह सकते हैं। तो मुझे लगता है कि जिस तरह से इस कंपनी का चार्ट और जिस तरह से कंपनी का बिजनेस देखने को मिल रहा है तो डेफिनेटली यहाँ पे बड़े मोमेंटम आगे भी नजर आ सकते हैं। और अगर हम टेक्निकली भी चार्ट्स के ऊपर एक नजर करें तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं हर एक डिप में यहाँ पे मैं पोजीशन बनती हुई नजर आ रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, हर एक डिप में गिरावट में यहाँ पे मैं पोजीशन क्रिएट होती हुई देखने को मिल रही है और हायर एंड हाई की सिचुएशन स्टॉक्स में दिखाते हुए अपर की तरफ मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तीस पैंतीस रुपए के आसपास भी हमारे यहाँ पे खरीदारी की राय थी, वहां से स्टॉक तकरीबन पचास रुपए तक का मोमेंटम दिखा चुका है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट तकरीबन साठ पैंसठ रुपए तक के भी देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे कोई गिरावट देखने को मिले, कोई करेक्शन नजर आए तब यहाँ पे पोजीशन बनाए तो बहुत ही और बेटर रह सकता है। आप चाहे तो तीस पैंतीस के आसपास आए फिर भी यहाँ पे पोजीशन बनाई जा सकती है और करेक्शन में भी आप यहाँ पे हर एक डिप में पोजीशन बनाई जा सकती है। नेक्स्ट टारगेट मुझे लगता है कि साठ पैंसठ रुपए तक के भी पॉसिबल है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं चार्ट बहुत ही बढ़िया यहाँ पे बनता हुआ नजर आ रहा है। तो डेफिनेटली फ्रेंड्स स्टॉक्स के ऊपर आपकी नजर होनी चाहिए और किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको अपना भी एनालिसिस करना है और अपने फाइनेंशियल रिजल्ट्स की भी जरूर सलाह लेनी है।